Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम BARC WORK ASSISTANT की syllabus के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे सभी दोस्तों को कंफ्यूजन हो रहा है कि टीयर फर्स्ट में कैसे क्वेश्चन आएंगे और टीयर सेकेंड में कैसे क्वेश्चन आएंगे। तो इस वीडियो में हम syllabus के हिसाब से बात करेंगे जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो देखिए, जो टीयर फर्स्ट पेपर है इसमें प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा जिसका syllabus इसमें हम बताएंगे और कितने क्वेश्चन भी आएगा ये भी बताएंगे और समय और लैंग्वेज कौन सा होगा ये भी बताएंगे। तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा और पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर पीडीएफ को ले सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ टीयर टू की सेकेंड, अ, ADVANCE TEST syllabus के बारे में भी बात करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे BARC WORK ASSISTANT की syllabus जो है, इसमें जो एग्जाम होगा दो होगा, टीयर फर्स्ट और टीयर सेकेंड, जिसमें एक टीयर फर्स्ट में होगा प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा और टीयर सेकेंड में ADVANCE TEST होगा। चलिए इनकी बात करते हैं प्रिलिमिनरी टेस्ट के। BARC WORK ASSISTANT syllabus tier first prelim, prelims test syllabus, इसमें जो होगा आपका 50 multiple choice objective question of 1 hour duration consist of mathematics 20 question. इसमें जो आपका पेपर होगा जो 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, जिसमें एक घंटे को आपको समय दिया जाएगा और आपके जो मैथमेटिक्स होंगे नॉन टेक्निकल वो 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा, साइंस के 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा और जनरल अवेयरनेस के 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो टोटल ये क्वेश्चन 50 हो जाएंगे। देखिए 20, 20, 40, 10, 50। पेपर की जो लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश होगा। याद रखिएगा, बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो बोल रहे हैं सर हमें हिंदी में कंटेंट चाहिए, तो इसके लिए टाइम जो मिलेगा आपका 60, अ, मिनट मिलेगा इस पेपर के लिए। तो जो हिंदी से पेपर खोज रहे हैं तो हिंदी में पेपर को ना खोजे, इंग्लिश में पेपर को पढ़े। हाँ, यदि आप हिंदी की syllabus से लेना चाहते हैं तो Npcil का पीडीएफ ले सकते हैं। Npcil की जो syllabus है सेम यही syllabus है BARC WORK ASSISTANT का, इसमें भी Npcil वाला में 50 क्वेश्चन है। तो ये जो पीडीएफ आपको मिल जाएगा 50 क्वेश्चन का होगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में अवेलेबल है। नेक्स्ट है बार्क का जो मार्किंग स्कीम होगी, ठीक है। तो आपने प्रीलिम्स टेस्ट का syllabus देखा कि मैथमेटिक्स से 20 क्वेश्चन है, साइंस से 20 क्वेश्चन है, जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चन है। पेपर की जो लैंग्वेज होगी इंग्लिश होगी, आपका पेपर हिंदी में नहीं होगा, इंग्लिश में होगा और आपको 60 मिनट का समय मिलेगा। जो मार्किंग स्कीम है आपका मार्किंग कैसे होगा, तो देखिए इसमें भी कंफ्यूजन है कि निगेटिव मार्किंग है कि नहीं। देखिए ये 3 mark will be awarded for each correct answer. यदि आप करेक्ट आंसर दे रहे हैं तो आपको 3 मार्क्स मिलेंगे and 1 mark will be deducted for each incorrect answer, और 1 मार्क्स काट लिए जाएंगे आपको यदि आप एक गलत आंसर दे रहे हैं तो। Note, candidate scoring less than 40% in general category will be screen out.
For reserve candidate the lowest cut off will not be fixed below thirty percent. बिल्कुल यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी के हैं उनकी जो स्कोरिंग होगी चालीस परसेंट से कम नहीं होगी, अधिक ही होगा। और जो S T S C category से हैं उनके जो लोवेस्ट कट ऑफ होगा वो थर्टी परसेंट से अधिक होगा, थर्टी परसेंट से नीचे नहीं होगा। एक बात ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, however the number of candidate shortlisted for stage two will be depend upon the number of candidate qualifying in stage first but will not exceed four five times number of vacancies. यहाँ बोल रहा है however the number of vacancies shortlisted for stage two, यहाँ पे कैंडिडेट उतने ही शॉर्टलिस्टेड किए जाएंगे स्टेज टू के लिए जिनकी कैंडिडेट की क्वालिफाइंग मार्क होगी, और दूसरा स्टेज फर्स्ट में वही लोग पास किए जाएंगे। कम से कम मान लीजिए कि वैकेंसी है आपका यहाँ पे सत्तर, तो सत्तर का चार गुना या पाँच गुना, सात पाँच पैंतीस, लगभग साढ़े तीन सौ लड़कों को इसमें पास किया जाएगा। तो याद रखिएगा भले ही ये तीस परसेंट और चालीस परसेंट दिया हुआ है पास आउट के लिए, लेकिन कैंडिडेट यदि सत्तर परसेंट पे उनको मिल जा रहे हैं साढ़े तीन सौ लड़के तो उनको ले लेगा। मैं यहाँ पे एग्जांपल दिया हूँ, जितनी वैकेंसी है उससे चार से पाँच गुना लड़कों को स्टेज सेकेंड में ले जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे ADVANCE TEST syllabus हम बात करते हैं कि यानी कि अब सेकेंड पेपर टीयर टू का कैसा होगा, तो candidate qualifying stage first preliminary test will be eligible for advance test. तो ऐसे स्टूडेंट जो स्टेज फर्स्ट में क्या करेंगे, एलिजिबल होंगे, पास होंगे, उनको ADVANCE TEST के लिए क्या किया जाएगा कि भेजा जाएगा टीयर टू के लिए। इसमें भी पचास ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और ये जो पचास ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा वो दो घंटे का होगा, two hours duration consist of mathematics. अब देखिए इसमें जो syllabus होगी वो मैथमेटिक्स से पंद्रह क्वेश्चन होंगे आपके, साइंस से पंद्रह क्वेश्चन होंगे, जनरल अवेयरनेस से दस क्वेश्चन होंगे और बेसिक इंग्लिश की जो क्वेश्चन होगी इसमें इंग्लिश इंक्लूड कर रहा है दस नंबर का। तो ADVANCE TEST में यही बस syllabus आपका इंग्लिश वाला पोर्शन ही बढ़ जाएगा, वो भी दस क्वेश्चन। तो आपको पता चल गया होगा कि ADVANCE TEST में मैथमेटिक्स से याद रखिएगा पंद्रह क्वेश्चन, साइंस से पंद्रह क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस से दस क्वेश्चन और बेसिक इंग्लिश से दस क्वेश्चन। इसकी जो मार्किंग होगी, मार्किंग मतलब कि देख लीजिए मार्किंग होगा ये भी तीन नंबर का होगा करेक्ट आंसर के लिए, अब one number deducted for incorrect answer. Final merit की बात कर लिया जाए, shall be prepared based on score obtained in stage two. तो जब फाइनल सिलेक्शन होगा आपका, फाइनल सिलेक्शन आपके स्टेज टू के मार्क्स से होगा, आपका फाइनल सिलेक्शन स्टेज टू के मार्क्स से होगा, इसलिए स्टेज फर्स्ट आपको क्वालिफाइंग मार्क है, लेकिन क्वालिफाइंग मार्क उन्हीं कैंडिडेट को लिया जाएगा जो कट ऑफ को पार कर रहे हैं, यानी कि सत्तर वैकेंसी है तो सत्तर के पाँच गुना कर दीजिए, यानी कि साढ़े तीन सौ लड़कों को ही बुलाएंगे वो स्टेज टू के लिए। इस वजह से आप मैक्सिमम नंबर लाइए स्टेज फर्स्ट में भी, मेरिट में आपका इंक्लूड नहीं होगा, लेकिन स्टेज टू में जाने के लिए आपको आसानी होगी। स्टेज टू में आप हायर मार्क लाइए जितना अधिक हो सके, पचास में पचास लाइए अगर सिलेक्शन पाना होगा, क्योंकि यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन होगा मेरिट लिस्ट निकलेगा, ये स्टेज टू पे ही निकलेगा, स्टेज फर्स्ट पे नहीं। और पेपर की लैंग्वेज यहाँ भी इंग्लिश में ही होगी और जो टाइम होगा वो एक सौ बीस मिनट का होगा, ठीक है। तो ये सभी आपको जानकारी देनी थी मुझे। मुझे उम्मीद है कि मैं आपको समझा पाया। अगर समझ में आ गया होगा तो दोस्तों एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और Npcil वाली पीडीएफ लेकर आप पढ़ लीजिए स्टेज फर्स्ट के लिए, क्योंकि syllabus WORK ASSISTANT का सेम होता है और BARC UDC का डिफरेंट होता है, उसमें इंग्लिश बहुत हाई क्वालिटी की पूछती है। तो इस प्रकार हमने वीडियो में बताया। Npcil का पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इससे भी अधिक जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि यहाँ से बार्क से रिलेटेड सभी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय भी आपको इस चैनल से हेल्प मिलता रहेगा। और इस वीडियो को दोस्तों तक भी पहुंचाने की कोशिश करिए। और यदि आपका कोई बातें रह जाती हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और या तो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो करके मुझे मैसेज कर सकते हैं, या टेलीग्राम ग्रुप बनाया गया है उसमें आप अपनी बात को रख सकते हैं। तो आज के लिए मैं इतना ही र-, कहना चाहूँगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर शेयर करिएगा, एक लाइक करिएगा, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने का दोस्तों।